यदि आप अपने प्यार को पाना चाहते हैं, किसी स्त्री के दिल में अपने लिए मोहब्बत पैदा करना चाहते हैं या किसी पुरुष को दीवाना बनाना चाहते हैं, तो सावन के महीने में आप ये छोटी सी Vashikaran टोटका जरूर कीजिएगा। बिना मंत्र के होगा, बिना माला का होगा, बिना खर्च किए होगा। जिसको भी चाहते हैं वह पल भर में आपके प्यार में दीवानी हो जाएगी और जीवन भर के लिए आपसे ही मोहब्बत करेगी। रूठा हुआ प्यार भी वह मान जाएगी और आपसे बात करना शुरू कर देगी। जो स्त्री रूठी हुई है, आपके नंबर को ब्लॉक कर दी है, आपसे बात नहीं करना चाहती है, वह स्त्री यानी कि आपके पास फ़ोन कर कर आपसे माफ़ी मांगेगी, आपसे इतना इतना प्यार करेगी कि आप सोच नहीं सकते हैं। मेरे प्यारे प्यारे भक्तों, सावन के महीने में आपको ये अचूक शक्तिशाली Vashikaran टोटका बस घर बैठे करना है। इसमें ना ही मंत्र की ज़रूरत है, ना ही किसी माला की ज़रूरत है और ना ही रुपया खर्च करने की ज़रूरत है। मेरे प्यारे प्यारे भक्तों, हर स्त्री हर पुरुष चाहता है कि उसका प्यार उसके साथ रहे और हमेशा हमेशा के लिए उससे मोहब्बत करते रहे। मेरे प्यारे प्यारे भक्तों, यदि आप भी किसी से प्यार करते हैं लेकिन उसको अब तक प्यार के इजहार नहीं किए हैं, डरते हैं, तो आप ये Vashikaran टोटका कर दीजिए, वो खुद आपसे बात करेगी, आपको कुछ करने की ज़रूरत ही नहीं होगी। और मान लीजिए कि प्यार करते हैं लेकिन धोखा दे दिया है वो स्त्री, आप ये Vashikaran टोटका कर दीजिए अभी और चमत्कार आप खुद देखिएगा कि वो स्त्री खुद आपके पास फ़ोन करेगी, आपसे बातें करेगी, आपके बिना नहीं रह पाएगी। मेरे प्यारे प्यारे भक्तों, आपके लव लाइफ में चाहे समस्या जो हो, समाधान यही है Vashikaran टोटका। सावन के महीने में देखिएगा, बार बार ये मौका आपको नहीं मिलेगा। सावन के महीने में, सावन के महीने में आप ये Vashikaran टोटका जरूर कीजिएगा। छोटी सी उपाय है, बिना मंत्र का है, बिना माला का है और बिना खर्च का है। आप घर बैठे आसानी से कर सकते हैं और अपने रूठे हुए प्यार को मना सकते हैं, अपने प्यार से शादी कर सकते हैं, अपने प्यार के दिल में अपने लिए मोहब्बत पैदा कर सकते हैं। आइए बताते हैं। उसके पहले यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, ताकि हम जितने भी वीडियो बनाएंगे सबसे पहले आप ही के पास में जाएगा। करना क्या होगा, ध्यान से देखिएगा मेरे भक्तों। जो धतूरा होता है, धतूर का पत्ता होता है धतूरा, आपको धतूरा का सात पत्ता लेना है। सात पत्ता गिन करके धतूरे का सात पत्ता लेना है और सातों पत्ते के ऊपर में आपको क्या करना है, जिस भी स्त्री को अपने वश में करना चाहते हैं, अपने प्यार को पाना चाहते हैं, अपने प्यार का नाम उसको क्या करेंगे, सातों पत्ते के ऊपर लिख देंगे और प्लस का चिन्ह देकर आप अपना नाम लिख लीजिएगा। यानी कि आप अपने वश में करना चाहते हो उस स्त्री को, तो उस स्त्री का नाम सबसे पहले, उसके बाद में प्लस का चिन्ह बीच में, उसके नीचे में आप अपना नाम, और पत्ते को पलट करके आप ओम नमः शिवाय लिख दीजिएगा सातों पत्ते के ऊपर में। और सातों पत्ते के पलट करके क्या करना है, लड़की के नाम प्लस अपना नाम, लड़का का नाम। उसके बाद में आप क्या कीजिएगा, ध्यान से देखिएगा मेरे भक्तों, लाल चंदन से ही लिखना है। आप लोटिया में जल लीजिए, उसमें थोड़ी सी मात्रा में गंगा जल मिलाइए, चावल थोड़ी सी मात्रा में अक्षत रखिए, फूल रखिए। उसके बाद में सोमवार के दिन आप शिवलिंग पे आप इस जल को चढ़ाते समय उस स्त्री का ध्यान करना है जिसको अपने वश में करना चाहते हैं। और वह जो धतूरा का जो सात पत्ता है जिस पे अपने स्त्री का नाम लिखे हुए हैं, उसको शिवलिंग पे चढ़ाना है और अपने मन में मनोकामना मांगना है कि उस स्त्री के दिल में मेरे लिए मोहब्बत पैदा कर दीजिए, उसको जल्द ही मेरे पास भेज दीजिए। बस इत-, इतना बोलना है और जल चढ़ा करके घर वापस आ जाइए। चमत्कार आप खुद देखिएगा कि बिना माला के, बिना मंत्र के भगवान जी आपके प्यार से आपको मिलाएंगे। आप करके देखिएगा, वह स्त्री पल भर में आपके प्यार में दीवानी हो जाएगी, आपके बिना नहीं रह पाएगी। मेरे प्यारे प्यारे भक्तों, बस ये कीजिएगा तो इतना ध्यान में रखना है कि उस स्त्री के लिए आपके दिल में सच्चा प्यार होना चाहिए, छल कपट नहीं होना चाहिए। वो स्त्री खुद आपके पास फ़ोन करेगी, आपके बिना नहीं रह पाएगी, मेरा वादा है आपसे। मेरे प्यारे प्यारे भक्तों, यदि आपको समझने में दिक्कत हुआ है नीचे कमेंट कीजिएगा, हम आपकी मदद करेंगे। और यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा।